हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Realme 12x Android mobile phone में अगर आपके मोबाइल फ़ोन का जो वाईफाई है वो कनेक्टेड होने पर भी वाईफाई का इंटरनेट नहीं चलता है तो इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, अगर आपके मोबाइल फ़ोन का वाईफाई जो है कनेक्टेड होने पर भी इंटरनेट नहीं चल रहा है तो इसकी सॉल्यूशन के लिए करना यह है, सबसे पहले आपको अपने फ़ोन को एक बार रीस्टार्ट कर लेना है, ठीक है। अगला काम ये करना है कि आपके फ़ोन का जो फाइल का ऐप है इसे ओपन करना है। इस ऐप के अंदर आपको जो है ना नीचे की साइड में ऐप्स का ये वाला ऑप्शन टैप करना है। अगले पेज में आपको सबसे ऊपर की साइड ये इंस्टॉल ऐप का ये ऑप्शन टैप करेंगे तो आपका ये वाला पेज रहेगा। इस वाले पेज में आपको जो है ना नीचे की साइड आना है, ठीक है ना। नीचे की साइड आपको एक ऑप्शन यहाँ पे मिल जाएगा मेटा सर्विस का, ये वाला मेटा सर्विस का ये ऑप्शन टैप करना है। इस वाले इसके अगले पेज में आपको नीचे स्टोरेज का ये वाला ऑप्शन टैप करना है, ठीक है। अगले पेज में आपको एक नीचे की साइड क्लियर कैच का ये ऑप्शन टैप करना है, तो कैच के सामने डेटा तुरंत जीरो हो जाता है। अगला काम करना ये है कि बैक पेज पे जाना है, ठीक है। इसके भी बैक पेज पे जाना है तो आपने जो मेटा सर्विस सेलेक्ट किया था ना, इसी पेज में सबसे ऊपर ये सिस्टम ऐप का ये वाला ऑप्शन टैप करना है। अब आपको इस वाले पेज पे एंड्रॉइड सिस्टम का ये ऑप्शन टैप करना है। इसके अगले पेज में आपको स्टोरेज का ये ऑप्शन टैप करना है। यहाँ पर भी आपको इसे क्लियर कैच का ये ऑप्शन टैप करना है, तो आपका कैच के सामने डेटा जीरो हो जाता है, ठीक है। अगला काम करना यह है कि मोबाइल फोन का सॉफ्टवेयर आपको चेक करना है कि अपडेट है या नहीं है। पहले फोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है, इसके बाद फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सबसे ऊपर आपको सर्च बार पे टैप करना है। अब यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में सॉफ्टवेयर अपडेट आपको लिखना है। आपको नीचे सॉफ्टवेयर अपडेट का ये ऑप्शन शो होता है, इसे टैप करना है। अब आपको इस वाले पेज पे कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल अगर यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई देता है तो उसे आपको टैप करके फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, ठीक है ना। अब देखिए अगला काम आपको करना है क्या, आपको है ना अपने मोबाइल फोन को ना रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, यहाँ पे मोबाइल फोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस काम नहीं करते हैं, तब आपको फोन को रीसेट करना है, अदरवाइज नहीं करना है। फोन को रीसेट करने के लिए फोन का सेटिंग पेज ओपन करिए। सबसे ऊपर आपको सर्च बार पे टैप करना है। अब यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है। आपको नीचे ये ऑप्शन मिलता है erase all data factory reset, इसे टैप करना है। अब आपको इस वाले पेज पे इरेज ऑल डेटा का ये ऑप्शन टैप करना है, तो आपका ये वाला पेज आता है। इसमें आपको इरेज डेटा का ये ऑप्शन टैप करना है, इससे आपका फोन जो है रीसेट हो जाएगा और आपकी प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगी। लेकिन फोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है कि आपके फोन का जो डेटा है ना उसका बैकअप ले लीजिए अपने फोन में, और दूसरी बात ये ध्यान रखनी है कि आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करना है, उसके बाद फोन को रीसेट करना है, ठीक है। तो मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आपको यूज करना है, इससे आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, ठीक है ना।